हेलो गाईज, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Veggie वीडियापर आज मैं आप सब के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही इंट्रस्टिंग सी हलडी सी लसी की रेसिपी लसी तो आप सब पीते होंगे पर आज जो लसी हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही इंट्रस्टिंग सी अमेजिंग सी लसी की रेसिपी है और अगर मैं आपको इसके बेनेफिट्स बताऊ तो लसी हम सब को लू से बचाती है और कहीं न कहीं हमाना डाजेशन सिस्टम सबसे पहले हम बनाने जा रहे हैं अपने मैंगो लसी, सबसे पहले हम एक कटोरी द Arms मेखि के जान में डाल के सथी साथ यहां पर मैंने एक बड़ा मैंगो चॉप कर लिया है हम वो भी साथ पर डाल लेंगे हम एड़ करेंगे शुगर, टेस्ट अकॉर्डिंग, मैंने यहाँ एक चमल शुगर यूज़ किया है, और इसे अच्छा से ब्लेंड कर देंगे, हम यहाँ पानी का यूज़ बिलकुल भी नहीं करेंगी, इससे लस्टी हमारी गाड़ी नहीं बन पाएगी, और अब हम गिलास में डाल लेंगे अपनी मैंगो लस्टी, हम रहें यहाँ पानी का यूज़ नहीं किया था तो, आप देख रहे हैं हमारी लस्टी कितने थिक और गाड़ी गाड़ी लस्टी बन के तियार हो चुकी है, जो हम अपनी दूसरी लस्टी बनाने जा रहे हैं, वो है हमारी चॉकल लस्टी, हमने लिया एक कटोरी दही, एक बड़ा चम्माचीनी और आप हम इसमें डालेंगे कॉफी पाउडर, यह आप कोको पाउडर भी डाल सकते हैं, और थोड़ा सा हम यहाँ पे चॉकलेट सिरप भी आइड करेंगे, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, और इसे मिक्सी के जार में डाल के अच्छे से ब्लेंड कर देंगे, आप देख रहे हैं कितनी क्रीमी क्रीमी लस्टी बनी है हमारी, थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए उपसे चॉकलेट सिरप और चोको चिप्स भी मैं एड कर रही हूँ, जिससे देखने में बहुत सुन्दर भी साथ ही साथ हम एड करेंगे एक चमचीनी पाउडर और अच्छे से मिक्सी में इसे ब्लेंड कर देंगे, हम यह प्लेन लस्टी बना रहे हैं, अब हम इसे यहां गिलास में सर्फ कर लेंगे, उपर से हम सर्फ करेंगे ब्लू बेरी आइस क्रीम, जिससे लस्टी हमारी बहु अब हम चलते हैं अपनी चोथी लस्टी की और जो हम बनाने जा रहे हैं रोज लस्टी, सबसे पहले हम एक कटोरी दही मिक्सी के जार में डाल लेंगे, एक चमचीनी और यहां मैं डाल यह रूवजा, और साथ हम इसमें आड करेंगे एक बड़ा चमच टॉबरी आइस क्री अब हम अपने रोज लस्टी को एक ग्लास में सर्व कर लेंगे, और यहां बनके त्यार हो चुकी है हमारी रोज लस्टी, उपर से हम रूवजा थोड़ा सा डेकॉरेशन के लिए डालेंगे, जिससे देखने में बहुत ही सुन्दर लगीगा, यहां रेडी है हमारी स्टॉ करें, कमेंट करें और इसी तरह हमारे साथ बने रहें, जल्द ही मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक क्या, बबाए